नमस्ते, मेरा नाम GOPAL KAMATH है और मेरे YouTube channel Get Your Restaurant में आपका तहे दिल से स्वागत है। आज मैं आपसे बात करूँगा टॉप सिक्स रीजंस क्यों अच्छे restaurants बंद होते हैं या कोई restaurant अगर प्रॉफिट नहीं कर रहा है वो क्यों नहीं कर रहा है। उसके लिए हम लोग ये छह बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रीजंस है इस पे फोकस करेंगे। बाय द वे, अगर आपको खुद का restaurant खोलना है, क्लाउड किचन खोलना है या फिर कोई खुद का होम किचन खोलना है तो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाके आ, मेरा कोर्स जरूर चेकआउट कीजिए। इससे पहले आप ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि मैं कोई भी नया वीडियो निकालूं तो या डालूं तो आपको सबसे पहले इस वीडियो के बारे में जानकारी हो। तो चलिए आज के टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। मैं मेरा स्क्रीन शेयर करूँगा जिसमें मैं आपसे शेयर करूँगा the top six reasons why restaurants fail, restaurant fail होते हैं। या yes, so the top six reasons why restaurants fail. सबसे पहला और बहुत ही इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो है प्रमोशंस का। बहुत सारे restaurants अपने पर्सनल नेटवर्क या अपने पर्सनल दोस्तों के, फैमिली के और पहचान वालों के अंदर ही और जो वहाँ के लोकल लोग हैं वहाँ उनके तक ही सीमित रह जाते हैं। वो अपना जो फूड का क्वालिटी है, जो नाम है, जो प्राइसिंग है या फिर जो उनका खास स्पेशलिटी है वो दूसरों तक पहुंचाते नहीं है। और उसका यही रीजन है क्योंकि उनको शायद ऐसा लगता है कि आज की तारीख में हमें हमारा restaurant प्रमोट करने की जरूरत नहीं है, अगर खाना अच्छा होगा तो लोग खुद होके आएँगे और हमारा खाना खाएँगे और लोगों को बताएँगे। ये कुछ हद तक सही है, वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी कुछ हद तक आपको सपोर्ट कर सकती है, बट आज की तारीख में इतने सारे restaurants खुल रहे हैं, इतने सारे क्लाउड किचन, इतने सारे डिफरेंट डिफरेंट फूड बिजनेसेस खुल रहे हैं कि प्रमोशंस करना कंपलसरी नहीं बल्कि आप सांस लेते हैं वैसा बहुत ही बहुत ही जरूरी है। सो दे डोंट प्रमोट, वो हमेशा प्रमोट नहीं करते। तो मैं आपको कहूँगा कि अलग-अलग फ्री चैनल्स के थ्रू, जैसे कि आपका यूट्यूब है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, उसमें रील्स डालिए, उसमें पोस्ट बनाइए, अलग-अलग चीजें आपकी जो जो आप आपके खाने के बारे में लोगों को बताना चाहते हैं उसका। और आज की तारीख में आप अपने हाथ में इतना इतनी सारी फ्री चीजें हैं कि आपको खर्चा करने का भी जरूरत नहीं है, तो फ्रीक्वेंटली उस पर डालिए। सेकेंडली, आप ब्रांडिंग एक्सरसाइज कीजिए। अगर गणपति आ रहा है, दिवाली आ रही है, तो आप आपके लोगों को अलग-अलग तरीके से आपके restaurant के बारे में बता सकते हैं। और ओमनी प्रेजेंस ये बहुत जरूरी है। ओमनी प्रेजेंस का मतलब है कहीं पे भी आपके पोटेंशियल कस्टमर का नजर जाए उधर आप उन्हें दिखने चाहिए। अगर उन्होंने फेसबुक खोला तो आपका रील, आपका पोस्ट, आपकी स्टोरी आप उनको दिखनी चाहिए। अगर उन्होंने इंस्टाग्राम खोला, अगर वो आजू बाजू से आपके जा रहे हैं तो आपका ऑफर्स लगा है, या अलग अलग फिजिकल एंड डिजिटल तरीके से जितना आप आपके Restaurant को प्रमोट करेंगे उतना आपका Restaurant ज्यादा से ज्यादा सेल करेगा। एक बहुत ही बहुत ही मराठी में एक बहुत स्ट्रॉन्ग कहावत है, हजीर तो वजीर। इसका मतलब जो सामने आएगा उसको बेनिफिट होगा। सो, आज की तारीख में कस्टमर्स का जो डे टू डे लाइफ है उसमें उनके लाइफ में अलग अलग जगह से इतनी सारी एडवर्टाइजिंग मैसेजेस बॉम्बार्ड किए जाते हैं कि उनको राइट टाइम पे राइट जगह पे हमें होना बहुत ही जरूरी है। अदरवाइज हम वो ऑर्डर या फिर वो अपॉर्चुनिटी मिस कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन जो है वो Restaurant Fail होने का वो है, वो नेटवर्किंग ही करते नहीं है, वो कनेक्ट नहीं करते अपने कस्टमर से, और ओनर्स ओनर की तरह रहते हैं और उनका एक खुद का ईगो होता है, मैं ओनर हूं और you know staff नहीं बात करना चाहिए। ऐसा जरूरी नहीं है। You have to connect with your customer. आपको आपके कस्टमर के साथ में कनेक्ट करना है, उनके साथ में रिलेशन डेवलप करना है। और सेकंड पॉइंट जो मैंने कहा है, your network is your net worth. इसका मतलब यह है कि जितने ज्यादा लोग आप पहचान जान सके मार्केट में, जितने ज्यादा पर्सनल कनेक्शंस आपके हैं, उतना आपको ज्यादा ऑर्डर्स आएगा, उतना आपको ज्यादा बल्क ऑर्डर्स आएगा और उतने आपको ज्यादा अपॉर्चुनिटीज आएंगे। सो, आपका ईगो, आपका बैंक बैलेंस, आप जो भी खुद को समझ रहे हैं वो सब घर में रखिए। और जब भी आप बिजनेस आपने खोला है तो बिजनेस इज नॉट बिजनेस ये एक कस्टमर और ब्रांड के बीच में नहीं होता है, बिजनेस ये दो लोगों के बीच में होता है, कस्टमर और आपका ओनर। तो उनके साथ रिलेशंस बनाइए और रिलेशंस ही आपको आगे बहुत ही फायदा देंगे। और थर्ड इज, आप सिंगल प्लेट बेचने से आगे सोचिए। तो थर्ड पॉइंट जो है गेटिंग मोर देन रिटेल, इसका मतलब ये है कि आप रिटेल एक एक प्लेट बेचने से आगे सोचिए कैसे आप रिलेशन डेवलप कर सकते हैं आपके कस्टमर के साथ में, कैसे आप उनके सुख दुख में साथी हो सकते हैं, तो ही आपका ब्रांड आगे एक रियल ब्रांड बन पाएगा। तीसरा रीजन है कि वो फीडबैक ही लेते नहीं है। They don't listen to their customer. वो लोग उनके कस्टमर को, उनका ईगो इतना बड़ा होता है या उनका भ्रम होता है, इल्यूजन होता है कि वो अपने कस्टमर से बात नहीं करते, उनका फीडबैक लेते नहीं। उनका फीडबैक लेना बहुत जरूरी है। और you know खाना कैसा है, ऑयली है, स्पाइसी है, मसालेदार है, सॉल्ट कम है, सॉल्ट ज्यादा है, क्योंकि ये जो छोटी छोटी चीजें रहती है ये आप लेके आप आपका प्रोडक्ट जो है उसको आप ट्वीक करते रहते हो और या फिर आप नए प्रोडक्ट्स उनको जो चाहिए वो इंट्रोड्यूस करते रहते हो। अल्टीमेटली क्या है, आपका Restaurant मतलब आपका आपके कस्टमर को जो चाहिए वो आपको देना होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और थर्डली, बहुत सारे नए नए आइडियाज आपके कस्टमर्स के थ्रू आपको आते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए कस्टमर ने बोला भैया मिल्कशेक्स चालू करो, तो आपको जितना पॉसिबल है उतना आप उस रीजन की वजह से इंट्रोड्यूस कर सकते हैं आपके restaurant में, और आपका restaurant का सेल भी बढ़ेगा। Customer will feel happy that आपने उनको उनका सुना है और वो बार बार आएंगे और आपके restaurant में आपका सेल का, खा के आपका सेल बढ़ाएंगे। चौथा है not having attention to detail. बहुत सारे ओनर्स का अपने बिजनेस की तरफ ध्यान ही होता नहीं है, क्लीनलीनेस नहीं होता, स्टाफ का, का यूनिफॉर्म, स्टाफ का ग्रूमिंग, स्टाफ का बिहेवियर कस्टमर के साथ में, उसके ऊपर ध्यान नहीं होता। तो ये चीज की वजह से क्या होता है, भले आपका इंटेंशन अच्छा रहे लेकिन अगर आपका स्टाफ रूड है तो वो कस्टमर तोड़ने का काम कर रहा है। तो हमेशा क्लीनलीनेस करके रखिए। सेकेंडली, वेस्टेजेस पे बहुत बहुत पावरफुल ध्यान रखिए, because wastage is your profit loss. आपका जो मुनाफा है वो, वो, वो नुकसान में बदलने के लिए वेस्टेज काफी है। जि, जिस चीज को आपने पैसा देके आपके शॉपकीपर से खरीद के लाया है और बनने के बाद में अगर वो वेस्ट जा रहा है, इसका मतलब आपका पैसा जो है वो वेस्ट जा रहा है। सो वेस्टेजेस है, पिलफरेजेस है, चोरी है, you know, अगर आप ध्यान नहीं रखेंगे आपके कैश काउंटर पे तो अलग-अलग तरीके से अलग-अलग कलाकार लोग आपके restaurant से अलग-अलग चीजें चोरी कर सकते हैं। तो आपका restaurant पे वन थाउजेंड टाइम्स ध्यान होना बहुत जरूरी है और ओवरऑल कस्टमर एक्सपीरियंस को देखना आपको बहुत जरूरी है। Right from the time customer अंदर आया, उनको बिठाया, उनको पानी दिया, उनको मेन्यू दिया, उनसे बात किया, उनका ऑर्डर लिया, उनका ऑर्डर जल्द से जल्द प्रिपेयर हुआ, उनको सर्व हुआ, उनको उनके बाद उनका फीडबैक लेना, उनसे वो एक कस्टमर सेटिस्फैक्शन का जो पूरा चेन होता है वो बहुत ही हाई लेवल का और बहुत ही सुखद होना जरूरी है। अदरवाइज बहुत ही प्रॉब्लम हो सकता है आपके restaurant में, क्योंकि एक कस्टमर जो आपके पास आने वाला है वही बार-बार आने वाला है, तो उसको रिपीट कस्टमर बनने के लिए उसका एक्सपीरियंस अच्छा होना बहुत ही जरूरी है। चलिए पांचवी, पांच, फिफ्थ इस पे जाते हैं, पांचवें पॉइंट पे, और वो है कभी-कभी restaurant ओनर्स बहुत ही ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं। उनका दूसरा कोई बिजनेस है या उनका जॉब है उसमें बहुत अच्छा चलता है, चलता चल रहा होता है, और वो ईगो वो जो है वो खुद के restaurant में लेके आते हैं, कॉलर टाइट करके, you know ये चल रहा है वो चल रहा है, don't talk to me and you know वो एक भ्रम में होते हैं कि भैया मैंने restaurant खोला है मतलब मैं, मैंने बहुत बड़ा तीर मार दिया। ऐसा नहीं है। आपने जब ये restaurant खोला है तो आपने मार्केट में restaurant खोला है and you are competing with other competitors. आप सब कंपटीशन के साथ में कंपीट कर रहे हो। So you have to be humble, you have to be courteous. आपने, आपने नम्र रहना चाहिए, नम्रता पूर्वक आपने आपके कस्टमर के साथ में कांटेक्ट करना चाहिए। ऐसा नहीं कि हमने बना दिया तो अच्छा हो गया। मैं हाल ही में एक restaurant में गया था और मैंने एक पेस्तो सॉस में पास्ता ऑर्डर दिया था और उन्होंने कुछ तो अलग बना के दिया, और मैंने जब फीडबैक दिया ओनर को तो वो बोला कि अरे ये तो ऐसा ही होता है।
मुझे मालूम है पेस्तो सॉस ये सॉस जैसा कंसिस्टेंसी में होता है because I am hotelier, but, uh, उनका जो भ्रम था या हाफ नॉलेज था या क्या था पता नहीं, but he was not ready to accept. और बाद में जब भी मैंने उनको बताया कि पेस्तो सॉस कैसा बनता है वगैरह, तो वो बताने लगे भैया ये, ये खाने के लिए तो लोग लंबे लंबे से आते हैं। So this is kind of an illusion, ये एक भ्रम है लोगों का या ईगो व्हाटएवर आप कह लो। तो ये आप निकाल दीजिए या फिर आप खुद वहाँ पे मत रहिए, आप आपके एक डिसिप्लिन्ड कॉर्डियल मैनेजर को वहाँ पे रखिए और उस, वो उसे कनेक्ट कर दीजिए कस्टमर को, क्योंकि कस्टमर जब भी आपका मेन्यू देख के कुछ चीज ऑर्डर करता है तो उस चीज का कस्टमर के दिमाग के अंदर एक सेट स्टैंडर्ड होता है, और आपका खाना अगर टोटली अलग टाइप का आ गया तो वो कस्टमर को, कस्टमर के साथ में फ्रॉड करने जैसा फील आता है उनको। तो ये हमेशा ध्यान रखिए, आपका ईगो और जो भी आपका, अ, पर्सनल सक्सेस है या भ्रम है या ईगो है, उसको आप Restaurant के दरवाजे में रख के आइए और एज सिंपल एज पॉसिबल आप कस्टमर को ट्रीट कीजिए। जैसे आपके घर में मेहमान आए हैं वैसे आप कस्टमर को ट्रीट कीजिए, आपका Restaurant कभी भी फेल नहीं होगा। और ये लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है पुअर फाइनेंशियल डिसिप्लिन। उनका पैसा हैंडल करने का जो Restaurant ओनर्स का जो स्टाइल होता है वो बहुत ही गलत होता है। They don't pay the staff, staff को सैलरी टाइम पे नहीं देना, ये सबसे बड़ा मिस्टेक करते हैं लोग, या फिर वेंडर को पेमेंट बराबर नहीं करते। सेकेंडली उनके साथ में कम्युनिकेशन नहीं करते, और, अ, बिजनेस फंड जो है उनका जो Restaurant का कैश काउंटर से पैसा निकाल के पर्सनल खर्चा करना, ये भी बहुत बड़ी गलती है। और तीसरा है not having enough rolling, rolling के लिए वर्किंग कैपिटल नहीं होना, ये सबसे बड़ा, अ, प्रॉब्लम है। इन छह चीजों के वजह से no promotions, no networking, not taking feedback, not paying attention to details, over confident होना और पुअर फाइनेंशियल डिसिप्लिन होना, इन छह चीजों की वजह से आपका Restaurant बहुत ही प्रॉब्लम में आ सकता है। अगर आपको, आप Restaurant ओनर है और आपको खुद का Restaurant का सेल सुधारना है, या फिर अगर आपको आपका कोई Restaurant नहीं है या फिर कोई Food Business नहीं है और आपका नया Restaurant चालू करना है, तो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाइए या फिर जाइए GOPAL KAMATH dot in, G O P A L K A M A T H dot in, और मेरा कोचिंग प्रोग्राम चेकआउट कीजिए। मैं एक बहुत ही स्ट्रांग और वाइड कोचिंग प्रोग्राम रन करता हूं जिसमें जिन लोगों को Restaurant ओपन करना होता है या जिन लोगों को उनका Restaurant को सुधारना होता है वो इस, अ, कोचिंग प्रोग्राम में आते हैं। अ, इसके अंदर रिकॉर्डेड वीडियोस का एक पूरा, अ, कोचिंग, अ, ट्रेनिंग सेशन है, सेक्शन है जो आपको लाइफ टाइम एक्सेस मिलता है। प्लस हर वीक इन मेरे कोचिंग मेंबर्स के लिए मैं हर ट्यूसडे को लाइव आता हूँ शाम को और उनसे बात करता हूँ वन टू वन और उनका प्रॉब्लम सॉल्व करता हूँ। तो चेकआउट कीजिए, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में क्लिक करके साइन अप कीजिए और मिलूंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care, love from me, bye bye.